हेलो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं Gyaara Gyaara web series. ये ओटीटी पर रिलीज़ हो चुकी है। इस वेब सीरीज़ के मुख्य कलाकार हैं Raghavjaiwal, कृतिका कामरा और धैर्य। इस वेब सीरीज़ की बात करने से पहले रिक्वेस्ट, अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करो ताकि हम आपको ऐसे ही नई नई अपडेट दे सकें। बढ़ते हैं कहानी की ओर। कहानी की शुरुआत युग से होती है। युग एक फीमेल ऑफिसर वामिका को रिपोर्ट करता है। वामिका कुछ हद तक युग से जलती है, लेकिन उसे उसके टैलेंट पर भरोसा भी करती है। कहानी एक ऐसे टाइम फ्रेम से शुरू होती है जहां कानून और न्याय व्यवस्था से जुड़े बदलाव होने के के कारण और पंद्रह साल पुराने हर केस को क्लोज कर दिया जाता है। का एक एक ग्यारह साल की बच्ची की हत्या के केस को सुलझाने की, जिसमें एक ट्विस्ट तब आता है जब स्टोर रूम में कबाड़ पड़े एक वॉकी टॉकी की लाइट अचानक ऑन हो जाती है और इसमें बैटरी न होने के बावजूद भी ठीक रात 11 बजे और 11 मिनट पर शौर्य नाम का एक अफसर इस पर रिपोर्ट करता है। शुरू में तो युग को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन वो इस वॉकी टॉकी पर शौर्य नाम के अफसर से मिली जानकारियों की कंफर्म करने की कोशिश करता है। उसे पता चलता है कि हर इन्फॉर्मेशन ना सिर्फ सही है बल्कि इस अपराध को कोर्ट में साबित करने के सबूत भी देती है। युग और वामिका साथ मिलकर इस बच्ची के केस को सुलझाने की कोशिश करते हैं और अपराधी को पकड़ भी लेते हैं, लेकिन ये केस न्यूज़ में इतना वायरल हो जाता है कि सरकार ऐलान करती है पंद्रह साल पुराने आपराधिक मामले वाले केस नहीं बंद किए जाएंगे। अब चुनौती है ऐसे नए केस को हल करने की। हर रात 11 बजे 11 मिनट पर युग की शौर्य से बात होती है और दोनों एक दूसरे से ऐसे क्लू शेयर करते हैं जिसकी मदद से अपने अपने टाइम जोन में वो इन अपराधों को रोकने और इन कातिलों को पकड़ने में कामयाब होने लगते हैं। वामिका नहीं जानती है कि युग जिससे वॉकी टॉकी पर बात करता है वह वही शख्स है जिससे वो प्यार करती थी, उसकी मौत हो चुकी है। तीनों ही टाइम फ्रेम में केस आपस में इतने उलझे हुए हैं कि सस्पेंस और थ्रिलर का लेवल काफ़ी हाई है। कहानी इतने इस तरीके से लिखी गई है कि आगे क्या होगा ये सोच पाना मुश्किल है। पहला एपिसोड धी, थोड़ा धीमे शुरू होता है, लेकिन भूमिका तय हो जाने के बाद हर एपिसोड के आखिरी में आपके लिए अलग एपिसोड को प्ले करने करना मुश्किल हो जाता है। क्या युग और वामिका शौर्य भूत भविष्य और वर्तमान की इस टाइमिंग ट्विस्ट की गुत्थियों को सुलझा पाएंगे? क्या वामिका को उसका प्यार मिलेगा?
क्या उन अपराधियों को सज़ा मिलेगी जिनकी ये ऑफिसर पड़ताल में लगे हुए हैं? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर वॉकी टॉकी पर ये सिग्नल रात 11 बजे 11 मिनट पर ही क्यों आते हैं? ऐसे तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आपको सिर्फ सीरीज़ देखनी ही पड़ेगी। और ये वेब सीरीज़ बिल्कुल डिफरेंट और हटके है। और इस वीडियो में कोई चीज़ पसंद आए या ना आए, प्लीज़ लाइक और कमेंट्स ज़रूर करें। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियो और नई नई अपडेट ला सकें। मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.